हम्म तो करें स्टार्ट। हाँ जी, हे हेलो वन, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप मेरे सारे भाई बहन बढ़िया ही होंगे। आज का वीडियो सच में काफी शानदार और वैल्यूबल होने वाला है, क्योंकि मार्केट के एक ऐसे नैरेटिव के बारे में आप जानने वाले हो जो कि बिल्कुल अपनी अभी अर्ली स्टेज में है, या फिर मैं कह सकता हूं कि अभी हफ्ते भर पहले ही पनपा है। और आपने वो सुना ही होगा कि क्रिप्टो मार्केट के ट्रेंड में अगर आप पहले सबसे पहले घुस गए ना तो बाद में आप सबसे ज्यादा प्रॉफिट लेके निकलोगे। तो भैया ये इसी तरीके का कुछ नैरेटिव है जो कि आपको आगे आने वाले दो चार पांच महीनों में ही लगभग 50x तक का प्रॉफिट दे सकता है। बाद में आप थैंक यू नहीं तो कम से कम याद रखना कि हाँ भैया ने बहुत पहले ही बता दिया था। तो अब चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। और हाँ, मैंने लास्ट अपने दो चार पांच वीडियोस पे देखा व्यूज थोड़े से कम दिखे, तो मैंने अब कमर कस ली है और ठान लिया है कि भैया डेली अपडेट्स के साथ साथ अब आपको कुछ ना कुछ यूनिक कंटेंट भी दूंगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट कि हर वीडियो से आप कुछ ना कुछ पैसा कमाने का तरीका जानो या फिर, अ, समझो, तो वो चीज़ का भी ध्यान रखूंगा। तो प्लीज़ अब आपका थोड़ा सपोर्ट ज़्यादा चाहिए, तो ध्यान रख लेना। अब चलते वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो भाई साहब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, और टेलीग्राम चैनल का लिंक मेरी वीडियो की हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मार्केट से आने वाली सारी इंपॉर्टेंट एंड इमरजेंसी अपडेट सबसे पहले मैं टेलीग्राम पर ही शेयर करता हूँ। देखो ओवरऑल मार्केट आज काफी हरा भरा देखने को मिल रहा है। जो चीज हमने डिस्कस करी थी कि 43,700 के ऊपर एक भी डेली कैंडल क्लोजिंग मिल गई ना, तो वहां पर आप बेझिझक लॉन्ग ओपन कर देना। एक बार आप जाओ मेरे भैया और मुझे कमेंट करके बताओ कि किस किस ने लॉन्ग लिया। मैंने लगभग लगभग सारे ही वीडियोस में कहा है कि भैया मार्केट का ट्रेंड है ना, आप टालो मत। 43,600 700 के ऊपर कोई भी क्लोजिंग मिल गई ना तो बेझिझक आप लॉन्ग ओपन कर देना। अभी आप देख सकते हो कि 46,700 के आसपास बीटीसी आ गया है। ये तो पास्ट की बातें हैं, अब क्या करना है इस समय मैं यही कहूंगा, देखो मार्केट अभी काफी अच्छे मूड में है। और एक और चीज आपने देखा होगा, और पिछले चार पांच सालों से जो भी भाई लोग मार्केट में है, फरवरी का मंथ किस तरीके से जाता है चाइनीज न्यू ईयर के आसपास, वो बताने की जरूरत नहीं है। फिर भी जो लोग नए मार्केट में एंटर कर रहे हैं उनको ये बता दूं कि देखो चाइनीज न्यू ईयर जब भी आता है ना, इस बार दस तारीख का है, तो देखा गया है हिस्टोरिकली कि जब भी ये चाइनीज न्यू ईयर आता है उस समय मार्केट में एक काफी अच्छा खासा अप ट्रेंड देखने को मिलता है, या फिर बिटकॉइन की प्राइस हमें बढ़ती हुई देखने को मिलती है। और एक बात और कि ये जब चाइनीज न्यू ईयर चला जाता है तो इसके बाद में एक अच्छा खासा करेक्शन या फिर डंप भी हमें देखने को मिलता है। इस बार क्या एक्सपेक्टेशन है और इस बार का ट्रेंड आप किस तरीके से समझ सकते हो? देखो मेरे भाई, आज है अमावस्या, या फिर आप कह सकते हो कि न्यू मून, या फिर अगर आप टेक्निकली भी देखोगे, हिस्टोरिकली, फंडामेंटली या फिर इवेंट वाइज भी देखोगे ना, तो मुझे ऐसा लगता है कि 48 से 49,000 या फिर मैक्स टू मैक्स 50,000 यहां तक बीटीसी जाएगा और इसके बाद में एक करेक्शन की उम्मीद मानी जा सकती है। तो मेरा ऐसा मानना है कि अगर बीटीसी आपको उनचास हजार, पचास हजार के आसपास देखने को मिले तो वहां पर आप एक शॉर्ट पोजीशन ओपन कर सकते हो छोटी लीवरेज के साथ में। तो ये मैंने आपको बीटीसी का सीधा एनालिसिस करके बता दिया। अब देखो जिस ट्रेंड के बारे में, जिस नैरेटिव के बारे में मैं आपको बता रहा हूं वो है ERC 404।
अभी इस ही फरवरी के अंदर ये लॉन्च हुआ है। आपने पहले DRC twenty का नाम सुना, फिर आपने BRC twenty का नाम सुना, अब मार्केट में आ गया है ERC 404। ये क्या बोला है? देखो ERC twenty, जब भी आप कोई इथीरियम के टोकन को ट्रांसफर करते हो या फिर इथीरियम ब्लॉकचेन के ऊपर बने हुए टोकन को ट्रांसफर करते हो, विड्रॉल करते हो, तो आप ERC twenty select करते हो ना। उसी तरीके से जब आप किसी NFT को ट्रांसफर कर रहे होते हो, डिपॉजिट कर रहे होते हो, विड्रॉल कर रहे होते हो, तब आप ERC 721 इस तरीके से ये चुनते हो। तो अब ये जो ERC 404 आया है, ये बेसिकली ERC 20 और ERC 721 इसका कंबाइंड है, इसका कॉम्बिनेशन है। तो बेसिकली आप कह सकते हो कि इस पर फंजिबल और नॉन फंजिबल दोनों ही तरीके के टोकन ट्रांसफर हो जाएंगे इजीली। लेकिन ये अभी सिर्फ एक्सपेरिमेंटल है और ऐसा माना गया है कि ये अनऑफिशियल है। तो अगर ये चीज चल पड़ती है, ये नैरेटिव चल पड़ता है ERC 404, तो आप मान सकते हो कि आगे आने वाले कुछ ही महीनों के अंदर ये जो ट्रेंड है या फिर इस ERC 404 के जो टॉप टोकन है, अभी पेंडोरा, पेंडोरा जो है वो ERC 404 का पहला लॉन्च हुआ टोकन है, जो कि बीते सात दिनों के अंदर 600 से 700% तक बढ़ चुका है। तो मेरा ऐसा मानना है कि अगर आपके पास कुछ फ्री मनी है जिसके ऊपर आप दाव खेलना चाहते हो, तो भैया ये जो ERC 404 के जितने भी टोकन है इनके ऊपर ध्यान रखो। अगर आपके पास हजार रुपए भी एक्स्ट्रा है जो कि आप दाव खेलने को तैयार हो, तो भैया मेरा ऐसा मानना है कि इन टोकन्स के ऊपर आप थोड़ा सा रिसर्च करो, इनके बारे में ध्यान दो। जैसे रॉक हो गया, पेंडोरा हो गया, यहां पर ये वाला टोकन हो गया, मतलब आप जितने भी इनके टॉप टोकन है ना, इनके ऊपर भी 10-10% डालोगे ना, मान लो अगर आपके पास दस हजार रुपए, हजार रुपए, तो सौ सौ करके अगर आप इन सभी में डालोगे और अगर ये नैरेटिव चल पड़ा, फिलहाल तो ये एक्सपेरिमेंटल है, लेकिन अगर चल पड़ा तो भाई साहब मान के चलना कि आपको 50 से 100 गुना का प्रॉफिट भी ये दे सकता है। ऐसे ये नैरेटिव होते हैं। तो मैं यहाँ पर सिर्फ रिस्क के अमाउंट के बारे में बात कर रहा हूँ। बाकी अगर आप इसके बारे में रिसर्च करोगे ना तो आपको ये देखने को मिलेगा कि भैया किस तरीके से ये ट्विटर पर अभी धीरे धीरे ट्रेंड करना शुरू कर दिया है या फिर धीरे धीरे लोग इसके बारे में बात करना शुरू कर दिए हैं। तो बेसिकली जो ERC 404 narrative है वो आगे आने वाले समय पर आपको काफी उछाल मारते हुए दिखेगा। तो I hope दोस्तों आप इसके बारे में और ज्यादा गहन से रिसर्च करोगे और भी ज्यादा इसके बारे में जानोगे, फिर ही आप कुछ अपना इसमें अमाउंट डालोगे। लेकिन मेरा काम था इसके बारे में बताना कि भैया ये ट्रेंड अभी अपनी अर्ली स्टेज में है। तो I hope दोस्तों आज के वीडियो आपको पसंद आया होगा और इस नैरेटिव के बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। तो वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है, चैनल आप ही के काम का है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।